जाज टीवी देख रहे हैं तुसी मैं केपी सिंग तो अड़ा स्वाथ करता है पाकिस्तान तो का तायर पूल लांगे दी खबर आई सारा ने खोशिगा मनाई है हला के स्यासत भी आंते खूब भाई ते होन पाकिस्तान तो एक हुर खबर आई है कि कश्मीर डे मनामा के लंड जाए तो पहला रफ्रेंडम दी गाला चड़ी वार वार चुकी की हलाके पूरा मेडिया इस दा हिस्सेदार नहीं सी पर मेडिया देख हिस्से ने इस मुदेन बोश चुक्या पर होना जड़ा ओ लंडन दे उत्ते स्यासत शुरू होगिया के लंड़म वे कश्मीर डे पार मेडिया असल विच इस बैस विच्चो निकलेगा की सानू नहीं पतागा पर इस बैस स्चै कोछ निकलेगा के निनिकलेगा यह ता बैस दश्से की इबाइस आईदी नहीं तैय कर देगी केस्विच निकलेगा की इबाइस ओदो तैय करेगी जो दो हैर उन्नी आदेगा इबाइस ओदो तैय करेगी जो दो हैर भी आदेगा जो 2020 आदेगा पहला सुन लिए पाकिस्तान ने मंतरी कह की रहे है उस तो बात इबाइस शुरू करा अफ दा हाउस और कॉमिन्स की रिपोर्ट आ चकी है 30 अक्तूबर को इन रिपोर्ट को सामने रखते हुए और ब्रसल्स में जो जनवरी में डिबेट होनी है उसको सामने रखते हुए आओ मिलकर इस साल पाकिस्तान का जंडा और कश्वीर के जंडे हाथ में लिए लंदन में ह और इमरान ना तुम्हें भूला है हमारा रिस्पॉंस मेजड था मिच्यूर था और हम परसिस्ट करते रहे कि हमने मामूल के तालुकात करने है हमने तालुकात में बेतरी लानी है और फिर आपने देखा और आपने देखा और दुनिया ने देखा पाकिस्तान ने देखा कि कल इमरान खान ने करतारपूर की गुगली भेख दी और उस गुगली के नदीरा क्या हुआ कि वो हिंदुस्तान जो इंगेज करने से कत्रा रहा था उनको दो वुज़रा को रुखसत करना पड़ा बाद लेना खास्ता वो पाकिस्तान आए और उन्होंने इंगेज किया और हमें खुशी है कि वो आए क्योंकि हमारा जो पैगाम है वो आमन का है हिंदुस्तान के साथ तालुकात को बढ़ाना चाहते है और अगर हिंदुस्तान और ये पाकिस्तान और हिंदुस्तान के मुफाद में है हमारा और हिंदुस्तान का बलके इस रिजिन का मुफाद ये है कि पाकिस्तान और भारत के तालुकात बेतर हो लेकिन इन तालुकात में बेतरी आ नहीं सकती जब तक भारत ये ना समझे कि जो मसला कश्मीर है और कश्मीर का मसला भी सिर्फ कोई इलाके का मसला नहीं है ये नहीं है कि हमने सिरी नगर जो है वो इसलिए हमें चाहिए कि वो बहुत खुबसुरत है या हमें इसलिए चाहिए कि वहां पर चश्मे हैं और नहरे हैं और वो एक जन्नत नजीर है हमें इस चो कश्मीर का मामला है वो इसलिए उसको हम टेरिटरी की नजर से नहीं देखते हैं हम उसको इनसानियत की नजर से देखते हैं हम उसको एक हिमेंटरियन एंगल से देखते हैं हम वहां के जो बसने वाले हैं वो हमारे जिसम का हिस्षा है और उनको जो तकलीफ होती है तो हम तकलीफ में जाते हैं हम तीन जंगे इसके उपर लड़ चुके है हमारा जो मुलक है उसके अंदर जो बहुत सारे हमारा जो जो इस वगद इंटिन sponsored terrorism पाकिस्तान के अंदर है वो सारे का सारा जो उसको समझिए कि उचका जो जैनिस है वो तो इसलिए है कि हिंदुस्तान कश्मीर के उपर अपना तसल्ट रखना जाता है स्वाले के पुछांगे वट्ड़ा स्वाले पुछांगे इस पैस देविच लंडन अलान नामे तुपा लंडन वेच पाकिस्तान कश्मीर ध्याडा मनों दे अलान ते माइने किया है एसे सवाल ते चर्चा करांगे पैनल सड़ना मजूद था है गार्नों तो ड़ा तारुद प्रार है महमध खालिद हिंदौस्तान पाकिस्तान दुझ रिश्ते है योदे रखते रेंगे पारदिया बर्गेडि forest संग कालों देष्पर्टन सबाइए न lors थे इन्हों नए सरषमीं देश वह सेवाद Самी पेरडियां अच्छे जानकर ते उस दिनाल अच्छे वशलेशक भी है कि ने ब्रगेडिया कल्दीप सिंग कालो तो अड़ा बहुत स्वागता है बहुत वार पाकिस्तान में गया ते उनना जड़िगा गती विदियां दा हिस्सा भी बांदे रहा है जिनना वेचे पार्त पाकिस्तान दी शांती दिगाल कीती जानती है तो अड़ा बहुत स्वागता दो सम्जिन कोशी करांगे असर वेचे मुद्धा है किया ड़ाटर मेज कोशिश करांगे ना तो असर मुद्ध तक पहुंचे जावे को कि पार्ति जानता पार्ति कश्मीर दे वेच आदे अपनों सरगर्म रखन दी कोशी वेच लगी होई है सब तो पहला स्वाल महमद खालिद महमद खालिद जदो कर्तारपूर लांगे दा जिकर हुंदा से गा मिडिया दे बौत हिस्से ने ऐ परचार कीता कि ये खालिस्तां दे मुद्ध नों हवा देती जा रएका है का मेरा स्वाल ए है का कि जदो ए हवादती जारी से की तां उस सब दे बचा ले बहुता हिसा एगाल किया रहा सी का कि ए जान बज़ के प्रोपेगंडा फलाया जा रहा है का पर हून जदो कश्मीर डे मनौन दा अलान कीता जानता है का कि एस दा उन देना कोई लिंक है जान। देखो वादा है कि जड़ा करतारपूर लंगे दा मसला हैगा ओ आजदा नहीं है वो बहुत पराना मसला है और ओदे विच जिस तरीके दिनाल सारी हैं तिराने मिलके करतारपूर लंगे नो हाँ दा नारा मारे है ओ बहुत अच्छी गल होना चाहिए दा बहुत परानी हु पाकिस्तान दे सामने एक बहुत वड़ा इशू जड़ा है कि पाकिस्तान जिस तरीके दे आइसोलेट होया है कई इशू दे उपर और इंडिया दी एही सोच है और इंडिया कर रहे है कि उन्हों हरिक पास आइसोलेट किता जावे टेरोरिजन दे मुद्दे दे उपर ओनानों यह अगा के जम्मू कश्मीर दे विच ओहो जो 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 जेड़ा हो कहने है कि इंडियन फोर्स इस अट्रोस् वज़ा की है क्योंके पाकिस्तान भी इस हीट नो महसूस कर रहे है कि इंडिया अपनी डिप्लोमेसी दे विचे काफी हद तक कामयाब है पाकिस्तान नो आइसोलेट करन दे विच इंडिया दी लीडर्शिप जिस भी इंटरनेशनल फोरे दे उपर जान दी है ओही गल कहन है जिदी हीट जडिया गया पाकिस्तान दी लीडर्शिप महसूस कर रहे है बरगेटी कर लो तुसी इस मुद्धेन किस तरीके ना समय देओ क्योंके जदो कोई पीस दी गाल हुंदी है शान्ती गाल हुंदी है जदो दोहा मुलकां दे वेच कोई गालबाद दा जिकर शोर है का ये इस नो किस तरीके ना समझ जाए को कि असी एते को शोर गल कर दे हैं को शोर गल करते है सई को ना गल्ट को ना ते फोई दा रोल है कि ए पहली गल है के अज़र्दों करतार पुर कारी डोड़ दा पाकिस्तान दी तरफ वह उते नहीं पतर रख्या गया ओदों कुरेशी ने भी प्यान देते हैं उते अड्रेस भी कीता और ये टोना चौंदे सी के इमरान खाने में जिकर कीता है कश्मीर दा अपने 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 पास्टन दे वेच तो ये एक कुरेशी साब ने मिं के जो के मैं सम्मेजा बड़े सीजन पॉलिटीशन है और इंटलिजियर पॉलिटीशन है एक वर ये थे आया सी के कशौली में उत्थे वी वो सेमिनार सी का तो मैं नहीं जान दा मैं कि ता आ भी एना दी ना ज़रे हॉक ये लिटरीचर फेस्ट हो ये ये उन चाहिए सी तो मैं एक कासौली लिटरीचर फेस्ट चाहिए सी के हाँ जी वह ये उन्हीं इस्सो पहलोग पाश्ट तो उजज़े ज़ाई गलबा तो ये इस सौाल ज़ा भी किते हो इना दे इच फरक एस करके है के इना दा बड़ा जड़ाप के ओत्ते गतारपूरसाव लाँगे दियँ बारे गरना चनदे तो एक किसदाऱ् दे वांटेंट सी की रियक्षन है मगर एक की चीज बड़ी सौछ्ट के इना दी जड़ियां दरूनी शक्तियांने उनान भी एनाने खोश रखने है देखो, एफ सरकार जड़ी एकोई अडिए मेरे मनों एक चीज जवाद है तुसी, खोश रखने मौले बयान उदन देते था सी जदन का तार पुर लांगे दा उते समाव हो या, जा होश करने मौ भी आई नहीं खुश करनवाला पहली काल उते दे जस्ट है माना जाहा वाला किशमीर दा जेता सी हून जड़ा है क्योंके उत्थी उत्थी उता वाम है गया है उत्थे बहुत सारी जहादी जथे बंदियाने फाउज है कि यह ते ते कोई उत्थे पहता सी सारे साडे नाल नह असी सादे फाउज विनाल होन जड़ा इना निकास ता उड़ते जड़ा होन कि होते लंडन दे दे दिन बना माँगे वो बड़ा सपश्ट है के इते प्रेशन पे रहा है डिपलोमेटिक प्रेशन साडे वलो मुल्क वलो ए पाकिस्तान दी केरा बंदी हो जो कि ये सारे पास आता हूँ ठीक है मैं एक छोड़ा ब्रेक लेना मैं ब्रेक तो वापस आऊंगा बहुत संजीदा चर्चा मांगदा है मुता क्योंकि अक्सर एहो जे मुदे रोले गोले विच गवाज जांदे है के मैं कोशिश करूँगा संजीदा चर्चा होई क्योंकि ये रफ्रेंडम वाज अन्यत्रफय जो जो पाकिस्तान दे विच्व पोस्टर लक जांदे है किया ते फिर उस लंडन अलाना में तो बात कश्मी डे मनौन्टा हुथे मतलब है किया ऐस देविच आले कोई कोई इडर नहीं है गा उस तो बापस आ अ लंडन अलाना में तबा लंडन वेज़ पाकिस्तान दे कश्मी दे आड़े मनों दे अलान दे माइने किया किया बरगेडिय कालो परा तुछ अपनी गालपूरी कालो फटाफाट वो लंडन इस करके के उथे पहलों 20 रिफरेंडम 2020 बड़े अलाना में होया कान्फरेंस होई है ते उते जिदा के पार्तने उते बरे चिंता जायर कर देया अपना ख़चा जायर कीता सी और अपना प्रोटेस्ट दे और ते उते उनने गलबत की उता फैदा लैना चाहूं दे पाकिस्तान के उते क्योंके खाले स्थान दे कुछ ऐलिमेंट हैगे ने उनना नो गी के पाकिस्तान ने ते हो थे देखो जी एक करतारपूर साब लांगा खोलन दा आ असी इनिशेटिव लिया आ गाल जूरू हो थे करनी है ना ने यहां लीडरा ने ते फेर आ गाल होनी है क कश्मीर दा इने वे के ओ थे जडियां फोर्सेज ने 2020 रिफेंडरम चे उन्नों ल परेगा यह अगर यह यूरू आ चुकैं year आपने भी सारे पास यह तो लिखो एना लिबारे जदो किश्मीर दा मसला एक दोला मसला है Day बार बार जाके यूरू आतटानवे लिटेंगी, मंगर पार्थ नु चिंथ्पह यह करनी पे प्राप्तियां बारे ऐखो बोल रहे हैं। उन्हा ने काफी गलां कित्टीयां। उन्हा न पाकस्तान एस्टान एस्टो पाकस्तान एस्टो हुआ नेबरिंग कांट्री करके क्योंकि पिशली सरकार ने जड़ी आया फॉर्ण मनेस्टर नहीं सी बनाया और दूसरे मातवपूर्ण का लोग इसे समागों चे कह रहे हैं कि ए सौधना चासी तहतर बाइलेटरल ते सोड़ा मल्टी लेटरल असी मीट गां जड़ी गां ओ कीति गां अईने देशां दा प्र और इंटरनेशनल पाई चाहरेज भी उनना दिया पॉलसियां दा जिड़ा मतलब दवाला निकल चुपका एक ता ही इनना मतलब है कि पाकिस्तान खुद नूँ अकल्ला मसूस का रहा है तो सही कहना चाहरे है इनना मतलब जो इंडियन गौवर्मेंट है केंज़त सरकार है पाकिस्तान नूँ समझ आखिया कि इंडियन गौवर्मेंट दी पालसी सजडी है वो समझ रगड़ा ला रही है तरीफ कर रही है तेंज़त सरकार में पाकिस्तान गौवर्मेंट दा नी डोला उदेच फार एक्जेंपल सब तो बड़ा पिछले समय चो मदान बने आ रहा ह पाकिस्तान रही हुजा देश जीने चैना नो भी और डी टर रॉटोर ली दिती्ते अइन के के इंजर सरकार्य नो क्रडीट देना नहीं यह आखि अधी तोन बहुजा reduce पिछ लंबा समा कांगरेस नहीं है यह तो एक पॉलिसी हुं दिया फॉर्ड पॉलिसी थीक है मैं जरे पिसन वर्या तो अड़ाता हमेशा वरोध हुंदा आया कि पाकिस्तान दे प्रतियरी तड़ी पॉलिसी है किया है वो उस तरीके दिनी है कि जो दोहां मुलकाई द्रम्या की जवाव दोहां मैं आप जी दा ध्यान 28 नवंबर और 30 नवंबर स्रफ 24 गंटे दा वक्ट पे दे इना दे प्रदानमंद वजीर आजम पाकिस्तान दे 28 नवंबर नो जो बासन दे रहे सी और आज उना दा भी कुरेशी साब जो बोल रहे ने उत्थे सो दिन दे पूरे होना लंडन वे जाके वो कहूंगे कहन दा मतलब ए उना दी अतासा दिस्खार ही है कि उन पाकिस्तान साधी सरकार NDA सरकार मोदी जी नेतरत विच जेड़ा उना ने पूरण पॉलिसी अडाप्ट किती ने ओ बिल्कुल ए आइसोलेट हो गया रहे है ओ अमेरिका तो भी कट गया ओ सारे वर्ड इवन इवन जेड़े अरब कंट्री ने ओ भी एनू पाकिस्तान नो एट कर रहे है ओ किया रहे है कि होन दोबारा फेर एही होता सामने आ रहे है बिल्कुल ए जीड़ा कमिशन दी गल कर रहे है मैं फिर कहना चांदा है रेपीटिशन वास्ते ओ कोई कमिशन जीड़ा सी एक वेस्टिड इंटरस्ट ना आदमी नो दिता सी ओ नगेट किता सी सांधी गोवर्मन ने ओ कंडम कित सी और मैं यह कहना चांदा है कि लांगा जीड़ा खोला पाकिस्तान ने और गुरुजी दे रस्पेक्ट ना नी खोला ओदे एदे विच इदे वेस्टिड इंटरस्ट सी और एस मुद्दे नो बुराना चांदा सी और और एक सोफ टार्गेट डून रहा सी और सिद्धू स ना फेले किते हैं अभी तो लांगा देए तो लंगा देस्दू साब जरिया सी वेच जह नहीं लागदा तो निस आई तो जरीया किसी आलते वी नहीं हो सकदे इन अले बड़ी जल्दी बढ़ले लेटे नहीं सामने बदलेडे ने मैं की सियासता गर दिउंडी ने ने सिया कश्मीर साधा है ए ए हुंदे को ना कैसे वाज़ी ठीक असर भाई साथ महमद खाली साथ महमद खाली साथ एक चीज़ थी आई है के पाकिस्तान आप दे अपनों आइसोलेट मसूस करना पर उख किंदी रान नीती दा हिस्सा जा किंदी कूट नीती जित मनिये असी वी पाकिस होन मसूस होनला पर कि रिस्ते बेतर करने चीज़ फायदा है पर नाल रिष्ते बेतर कने नाल जो दौक गाल केंदा कि कश्मीर लंडन दे वे जाकर मनामांगे तो थे जाकर दसानगे कश्मीर दे वेच हो की रहा है आध सीर מח के हर कंटरी समे समें आपनी जेढे फॉरन पॉ आुछ सारा वह इसागी ऐसी अपने अपनों री-पॉजिशन कर रहे ते सोवीत उनिट ने खत्म होंते बात। ऐसे तरीके दनाल पाकिस्तान भी अपने आपनों इम्रान खान और एक सीजन्ड फॉरन अफेर मिनिस्टर दे नितितर दे बिच अपने अपनों री-पॉजिशन निन कर रहे है मैं जिमे के पहले सेग्टमेट ते में ने किया है के आइसोलेशन पाकिस्तान दी होई है दे बिच कोई दो रहाए नही है for example सार्ग दा तुसी example लालो सारक कोई नी गया हो थे से हालना के सार्क ती मीटिंग उत्थ है रखी सेगी इसते इलाब़ा अमेरिका तो आइसलेट होया अगर अमेरिका तो जित्वे तक सिर्वे अगर आपकिये कि हमें पाकिस्टान बिल्कुल आइसलेटर को इसना दी कोई कल नहीं है फॉर एग्जामपल अगर सोवियत उनियन तो रशिया तो इंडिया थोड़ा जा दूर गया ताब पाकिस्टान उदे निड़े चला गया एसे करके जड़े सेंटरल एसिया या जड़े वेस्ट एसिया दे कंट्रीस हैं ओ पाकिस्तान दे ना लगगे ही रहेंगे क्योंके पाकिस्तान दी अपनी इक इंपॉट्नेंस है उस खित्टे दे विचे जेव प्लिटिकल लेवल ते इस करके बिलकुल आइसोलेट कोई किसे कंट्री न करता है, पॉसिबल नहीं होंदा, हाँ इनना जरूर है, पाकिस्तान जिसना दी साधी डिपलो में सी रही है पिछले 10 साल दे भीच, खास्ता और पर 9-11 थे बाद, के असी एक सारे नो कठे करांगे, एंटी टेर्रिस फ्रें जोड़ा वापस हमाखे रफ्रेंडम ते कश्मीर दा लंडण लिंक की है का कि लंडन दे वे जाके उसे त्रीके ना जो रान निती है जड़ी और रॉस्रेंडम अलानना मेंलips वर्थी कैई सी ओहो जी रान निती की ऐहो जी कश्मीर दे बास्तिवी पाकिस्तान अपना रहा क्योंक perseor दिया कर अवह की स्पॉन्सर की जानगे कि एक सवेच वी सपॉंसर मसला है महमदखाली तो खाली कोशी करां को के बहतर समझा सकते है तो पार्थ पाकिस्तान दे रिष्ट यह बहतर चान दे हैं फिर्क तो वापस आ रहे हैं कि लंडन अलाना में तबा लंडन वेच कालिस्टान पाकिस्तान माफ घाथ करना पाकिस्तान अड़ा के पाकिस्तान ते Look structures ज़ूड़ा जांता रहा है का खलसानों से दोब ही पाकिस्तान तर्शी देना का महमत काली साथ जिता जार्या है बार बार चर्चा वेच लियांदा जा रहा है गा जिमें लंडन अलान में लिए स्पॉंसर्शिप करन दिया का लाकितियां जा रहे हैं सी कि कश्मीर डेवास्ते भी एहोजी रान निती बनाई जावें कि देखो एदा है कि पाकिस्तान दी डिप्लोमेसी रही है ओदे विच दो चीज़ां बढ़ियां प्रामिनेंट हैं पहली चीज़े है गिया है कि 1971 दी वारते बाद पाकिस्तान दी जड़ी मिलिटरी स्टेबलिश्मेंट आई एस आई डीप स्टेट दी डिप्लोमेसी रही है कीप इंडिया ब्लीडिंग हो थे टेरो चाहे ओ मारन चाहे ओ मारन लेकिन ब्लीडिंग हों दी रहनी चाही दी है नंबर एक नंबर दो जातों असी खालिस्तान दे इत्थे गल होई मूब्मेंट चली टेरोरिजम आया शुरू तही अपर देख देया है चाहे हवाई जहाई हाई जैक होए चाहे कुछ होए पाकिस्तान ओ दे विच मूरे रह और वो बंदे पाकिस्तान दे विच शन रहन दे रहे हैं और वो बंदे जेड़े खालिस्तान दे सपोर्टर रहे हैं ओहो चाहे हम करनेडा दे विच चाहे इंगलेंड दे विच चाहे होर जगाते हैं ओहो नंकाना साब आके या पाकिस्तान दे हवाले दे आल इत्ते आके बियान बाजी करते रहे हैं एक कोई नमी गल नहीं है और और अगर कोई भी व्यक्ति पर तर्तिते किते भी रहे दा है अगर और वह सोचे कि खालिस्तान नहीं कोई चीज बन सक दिया ओए इस चीज नो बिलकुली पूल जाना चाहिए दा यह चीज पॉसिबल नहीं है इस कि इन प्रिकिंग है कि ए लगे रहा है दे विचे कुछ ना कुछ निकलेगा लेकिन दे विचे निकलना कुछ नहीं टहर टॉटी टॉटी है चाहिए खालिस्तान गुलन्ट है चाहिए सिर्फ एई हैगा अधारी साब स्यासते स्टूल नो बरत रही है नहीं मैं तो अंदस था कि लोग ता हाल वालनका दे कि खालू यूज करकर उत जो फैनाशल बैनिफिट्स ले रहे हैं जो असाइल्म्स ले रहे हैं यह सायलम जी खियst्टीफिएकरन वास्ती खालूब करी गयोदिया काई आपनिगा है ओ टै कलाफ सिर्फ एई है इंडियन गार्म कर्मेंट इस तो और दो और आड़ गेंथा इनुप्राओं, आधे, पुरे दोनहीं । आड़ने बेखेदी, शत्वास, भाध रे ड्यूमिया संदू, तुसी वारबार मुद्दा सुक दें। काट गेंथिया अधे में फूस नहीं है। तो आधे दोर वेच भी काटगेंतिया ना बहुत वितकरा होया। ठीक है पर ओधे तो वाइडर तुसे डिस्केशन करोंगे भी केड़े केड़े कारना करके ओ सारा बलास्ट होया। अधे बड़ी गलती कांगरस दी भी आऊगी पर दूजगां तरह भी ओधे विच के वेड़े के वेड़े के मनेयोर्टी सिस्टम में जड़ा प्रिटिकल सिस्टम में जड़ा ऊस पेस नहीं दे रहा सीगा एस करके गला चुकिया जा रही है। मैं एक इन्हें भी पाकिस्तान दे वेचे जो मनोर्टी दा बुरा हाल है ओधे मकावले ते हिंदोस्तान जो मनोर्टी दा उस लेवल दा बुरा हाल नहीं है। दूजी जड़ी गाल मैं कहनी चौना बाकी गला दे लावा उन्हाने लंडन क्यों चुड़ेया क्योंके ओ किश्मीर मुद्दे नूँ पार्टीशन दे पीरिड दे विच लेके जाना चौन दिया। तो अपना क्लेम जड़ा है। उदे टे स्टैबल्श करना चो दिया। बाकी कारना दे नाल डंडन नू उन्हान ने इस गल करके भी जूड़ेया। जी का आज काटगिंतियां अस रखे था ना। कहां? कॉपरेटबली बुए शरखे था ना। मैं एक मेंट जी खाना सा। मैं टेपी जी तो अनू दास दिया। जे कोई खालस्तान जा कोई सेपरेट सेख स्टेट जा कोई सेख होम लेंड बनना होंदा। ता यह 47 ची बनना सी। नंबर बन क्योंकि ओदो रिलिजन बेस्ट एक कांट्री बने आ सी का। भी जड़ों पार्टीशन उन दिया। कि पिशले ओपर आश्रपती जदो ओ दफ्तर उना ने चड़ेया है उना ने जिकर कीता सी के मनारेटी इस खल्चाजार कीता सी और नॉट वेरी कंफर्टेबल यह उना ने गाल ओदो कीती सी इट इस ऑन रिकाट तो वाई क्यों कीती यह उनने उपर आश्रपती हो दिया हो यह उनने जिकर कीता दा ना ने लेंदा तो यह उनने जिकर कीता ओं किने साल वाईस प्रिजिएंट रहे और किनी फैसलिटी लेके तदो उनना ने नहीं किया जेदो ओफिस डिमिट कर रहे सी ओ अपनी फ्रस्टेशन निकारन वास्ते सारी फसिलिटी लेके इने साल इंज्वाय करके जान दे बकत अपनी कंट्री नू बदनाम करने वाली जान दे सिर्फ स्यासियल जाम बाजियां लग दियां असल वेच मुद्धा है निया नहीं नहीं मैं आप जेदे ध्यार लेना जान दा जो मैं फिर कहरा 28 तारीक नो जो इम्रान ने कैसी कैसी एक पेज वीच हैं साड़ी आर्मी साड़ा सब कुछ एक पेज ते आ गया रहे सांतित्यार फॉन्हों आर्मी जिडिया नाराज हो गी उन्हां दे और आज दा जे फोर जेडि गल कर रहा है ओ आर्मी नुख खुश करणवा प्रकुश आर्मी कदे नहीं चांदी के भारत और इंडिया भारत और पाकिस्तान भी शांती हो ओ चांदी है के प्रोब्लम चला खाली स्तान दा हवा उठारे ने खाली स्तान बं नहीं सक्दा इंदूस्तान दे खाली स्थाब मैं जड़ी गल जड़ी तुसी माइनौर्टीज दी गल कीती है ना मैं एनू दो हिस्सें लेना परला था कंस्टिटूशनली यह साड़ा समयदान की केंदा उदे मताबक माइनौर्टीज नू बहुत राइट्स दते गें ठीक है लेकिन जड़ी इनने उपर राष्टरपती डोक्टर हमद इनसारी देगल कीति है ते उदे फसिल्टीज देगल कीती है अ। कई साड़क तो उठां की तबotherapती हो पहला डिप्लोमेट रहा है सगा और अच्छा ब्रिलेंट कैरियर सगा Oops, Nacional कोई खास ग El Aly है लेकिन इन्हाजरूर हैगा के जो ना निगल कई के माइनॉर्टीज आर फिलिंग सफोकेटेड ओहो काफी हद तक सही है खासतर पर पिछले चार साल दे विच मैनॉर्टीज दे गेंज खासतार पर मुस्लिम्स दे गेंज चाहे हो करवाप सीधा हैगा चाहे हो जहाद दे ने ने मैं तो सोचा कि चाहे हैं चाई जब दूर केंज ब अदर कोई मैसूस करें तो साड़ें नो कि से होर सर्वाएट नहीं है सकते कि साधे इंटर्नल मामले देविच इंटर्फिरेस करें अज ए चीज जड़ी है कि बिलकुल ओना चाहिए रहा है खाली साथ मतलग किसे मुलक नूँ साधे अंटर्फिरी मामले देविच दखल देन दी जाज़त नहीं है कोई ने बिलकुल ने इवन युनाइटेड कर दियाकिंव काें ने घंगेंगें साधे ने इस पूरे मामले नू दो पुस्था सरकार धुरी टेक अप कर सक्सक्ति है और ने कर सकती जाकिंदाब आ चावेगा की नी किता जावेगा तकेडी। कूट नीटी केडी रान नीटी अपना ही चावेगी। एंबॉत महत्तना स्वान है क्योंकि दोहार उननी देवेच पारदेवेच चोना है कियां ते ओधों ए मुद्धा हो रुछले का खालते ए मुद्धा जड़ा खोली हुचालता है क्शोना देने डे कश्मीर जड़ा वड़ा मुद्धा पांच जाता है पर एक तो वापस आए लंडन एलाना में तुबा लंडन वेच पाकिस्तान दे कश्मीर जड़ा मनां उन्ते एलान ते की माइन है कि मरगेडिया कालो तुसी मैं एक तो पहला पहला इस सवाल किते हैं तुसी आदी गाली कर लियो मैं पुछे ऐसी दुना मुलकां दी आर्मीदा की रोड हैगा कश्मी ते मामलेच खास तो रहते हैं एक पहलो सेना मुखी राहील शेरीफ जड़े होईने जनरल साभ उनने कैसी कश्मीर जड़ा शार आगया साड़ी साड़ी ओ पाकिस्तान दी फाउज दा ते बड़ा सिदा सिदा उना दा है गया है के बाई ये उपीनियन के साड़ा किश्मीर साड़ हो नू अट्य शाना Unde Neon जंगा जयत कर नी सकए उन प्राक्षी वार जेड़ी है सारी साजिस छोना दी है कोई शाक नी वो चौन दे नहों थे लंडन एलाम नामेच एकते रिफेरेंडम दी काल करनेँगे दो जी काल करनी होना ने रिफेरेंडम कश्मीरियां देनाज मैं कहाई लिया हूँ दो जी काल करनी होना ने human right violation दी और UN दी जड़ी report है इते मैं दसना चाहूँ ना सेना मुखी ने जड़ी गाल केती जी मैं सहमत आओ जिनाद पंतरह सो छबी कुछ ऐसे केसिज होए जड़े के human right violation कमेटियां नहीं हो थे पूरा बैठके उनने जी तक कियात की थी नाइंटी फाइब परसेंट जड़े सी के वो गलस ही के वो जड़े पांची परसेंट ठीक सी के उनने थे खलाफ थी एक्शन भी हो गया बाकी थे एक्शन कर दे हैं नहीं पाकिस्तान नहीं के कर दे लिए हैं कि बलोचे स्थांच नहीं हो रही हैं कि कि अपने मकबूदा कश मीच नहीं हो रही हैं गिलगल बलतास्ताम की हो रहा है यह नहीं पता हो नहीं वो जी ज्वाब पारत तुन तियार करके देना पेगा पुछना पेगा जो कुछ हो कर रहे हैं पारता रेक्शन की होगा पारता रेक्शन वर्ल्ड वाइज रेक्शन होना चाहिदा होना दा के ए एपर्टे असलियत की है होना हो ते पकिस्तान ती आर्थेक्स देती है नहीं माडी है उन्हों बलैक लिस्टे कर लगे नहीं हो देती है अम्रीका पहलो ही दुखी है पर वो उतों तों गला ज्यादा ने थोड़ा बोदा काम होना चल दिया दा ते लोड हो गाले डिपलोमेट अगे प्रैश्टर होना चाहिए दा जूची का एक घाल होर करनी के पिरी उना ने वो करनी एक असी देखो असी ते बाद्चीत अगे खाल करना चाहूने ने किश्मीर मुसाभी ते अपारत नहीं अगे आ रहे है एक घाल करने जूब करने ठीक है तर्वारी साब एहों लग पाकिस्तान कर रहा है और एक ट्राप जिरा है वो त्राप तो शी फसी फस्के अभी देखते नहीं फसे हुँए असी मैं ओ केना चान दा है है हमसी ट्रैप तिरीं ढूलप्मेंट डे प्लान कर तर पूर्दे इस पसे ते ने वह सारा किता और मैं मैं ते एक गल्ग आशी ट्रैप ते फसे नहीं पट कहना मतलब के ए जरा फेर तुसी एसेप्ट क्यों कीता का दा असेप्ट क्यों कीता तुसी एसारी जहां सेप्ट किमें कार लेंगा अभी तो डीटेल आउंगी कि कि अंते डॉलर्प पर तुसी मनेवटी दे नेडे देखना च अच्छिक मुसल्मानादा है और में ध्यान दिना चाना कमलादा ने किया सिगा मैनॉर्टी किया सिगा और यह किया सिगा that does not mean के सारगभू से चाके मैनॉर्टी जा देना चलो और कमलादी ने नहीं लग दे होड कमलादी ने बंद कमरे वीच अलक्सम है और दूर क्यु जा है और परसोदी गल सोचले हो और कहने पाकिस्त मुसल्मानों उनने क्लियर क्या जैसे तो तुसी 90% जेडा वोट सानू कांग्रेस नों नहीं दे होगे तो तो अड़ा जो नास्ते नाम हो दे होगे अगें गलत किया है तुछ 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 नहीं नहीं तो ये बिलकुल जूटा है माइनोर्टी पूरी तरह सेफ साने को ले ए ता आड़मी नो कुछ कर दो है जी के लिंचिंग करी चलो गवो होते है दे नहो हते ए माइनोर्टी सेफ है माइनोर्टी सेफ ए है किया है कि तुसी कहो भी एना दी कारवापसी करो जान के पढ़ के माइनौर्टी यह हैगिया के एना नुजड़ा हैगा पुलिटिकल सिस्टम तो इलेक्टरल सिस्टम तो बार कर देओ ए माइनौर्टी है इस तरह इन्दी गाल नहीं है गाले है कि माइनौर्टी इस वाकई खास्तार पर मुस्लिम्स देगा क्यूंकि वो एक सूच मैं खाली साब जीनौ कहना चांदा मैं नहीं कहनदा एक कांग्रेश दास गोसरा पतर कहनदा है के अल्प संक्या ले वास्ते अलग अस्ताल बनावांगे कर दो कि थे मनेवर्टी नू लाग खड़ा कार देने हो कोई हो र लेवल हो बनादेने हो मैं तब जिकर मिनिक लिए पाशा तोषी सारे बत्ते हैं मेरा सुआल है कि जदो मनेवर्टी इस असरख्यत महसूस कर दी है कि एन मतलब बाकी मुलकां देखो ले जहां बाकी होर कुछ सी लोग कान जेता होया कि मनेवटी दा जिकर कर गे ते एननों कॉर्णर ते कर गें के पीजी मैं पहली गलता है एक कह देया कि जदों पार्टिशन होई देश दी जेड़ा इंडियान मुसलिम्स ने इड़िगा दे विचे रहना कबूल किता उद्दर पाकस्तान चो नह अजिकर कर गें पार्टिशन होई जदों तुसी एक सेकुलर स्टेट नूँ जड़ा मल्टी कल्चर्ड मल्टी रिलिजिस कंट्री और वो खूब सूरती है ओधी फेर भी डेमोक्रेसी दी ओधे विच्छ तुछ तुछी काओंगे आसी येनूं हिंदू रास्टर बनाओना अजिए अनू आपनो ना मनोटी जटे अपोमेटिकली और जो हमनों कमा जो आप दे रहे हां क्याँ आप दे रहे हां कि तुसी सेकुलर हो साठे बंगो असी आफ आप अनू सेकुलर केंने है वो त खूदी कहीं जांदे है वो ते जबेटी है चलरी लाह उर च देख लो बी इंडिया स्टेत सेकूलर है च्वादा असलामिक स्टेत है चीक बेट का लो सेकूलर है पहले सेकूलर में आप सेगूलर ते साथा जड़ी सब्दान कहनेदा है साइटी ओ सानु ओते काल गौर कारदी लोड़ होगी ओ इत्थे उन्हें गाल होई यह दस्या ठीक है माहमद खाली लास्क मेंट वाड़े कि करतार पूर लंगा जरीये पाकिस्तान कश्मीर अड़ा बाइपास पालता है देखो करतार पूर लंगा जड़ा है का ओना ने उन्ह सही गल किती है अपने लेवल थे कहना असी को गुगली सिटी हैं गऌगली दा मतलव के उन्हें है है कि आसी एक इसाइक शचीज संहने राकती है उना दी पावनावान जुड़ा होया इस करके उनों कश्मीर तो सेपरेट करके देखन दी लोड़ा है और कश्मीर तो लेकिन पाकिस्तान सेपरेट नहीं हों देगा उते लंडन दे विचे कठे हों दा मतलवी हैगा के ओना एलिमेंट्स नो भी कठा गिता जाएगा असी कश् अन्वाद महमद खाली तो अड़ा डार मेजर एपीस नो विचे करतार पर कश्मीर तो करेशी इना सारे मसले देखर की ती सारे ब्याना जिकर कीता है रिफ्रेंडम ते कश्मीर दा लंडन लिंक की है और आज नहीं समझ आवेगा समझ आवेगा जो इस सारे चीज्जयां ल झाल